आज हम बना ने जा रहे हैं चिकन कीमा रोल यह रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आता है् आप घर पर बहुती आसानी से बना सकते हैं तो चलिए चलते है इसे बनाने की प्रोसिस धुण चिकन कीमा बनाने के लिए हमें यहां चाहिए हल्दी पाउडर, लाल मीर्च पाउडर, गरम मसाला, चिकन मसाला, आमचूर पाउडर, कली मीर्च, चीनी, जीरा, नमक, मेयो सॉस, बटर, कटी हुई हरी मीर्च, अध्रा कलैसुन पेस्ट, दही, चॉप्ट किया हुआ ओनियोन, बारी कटा हुआ बीट रूट, बारी कटा हुआ टामाडर, हमने इहां पे ले लिया दो अंडे, इहां पे हमने 200 ग्रांद चिकन कीमा लिया है, जिसको मीर्च पाउडर, हल्दी दाही और नमक से मैरिनेट कर लिया है, मेल्ट किया हुआ घी, सर्सोका तेल, कड़ाई गरम हो गया है, आभी हम इसमें तेल डाल देंगे, चार चमच तेल डालेंगे, इसको गरम हुने देंगे, इससे पहले डालेंगे, जीरा, एक चमच, चॉप्ट ओनियोन, कटा हुआ तमाटर डाल देंगे, और इसको हलके से हिलाएंगे, डाल देंगे, कटी हुई हरी मेर, बीट रूट, और अध्राक लैसून पेस्ट, इसको भी मिक्स कर देंगे, हाई फ्लेम में इसको फ्राई करेंगे, अब हम इसमें एड़ करेंगे, एक चमच मीर्च पाउडर, एक चमच हल्दी पाउडर, एक चमच गरम मसाला, एक चमच चिकेन मसाला, एक चमच आमचूर पाउडर, चीनी, चमच नमाग, और आधे चमच काली मिर्च, और इसको अच्छे से मिला लेंगे, हम चिकेन कीमा इसमें डाल देंगे, हम इसमें दो चमच दही डाल देंगे, और इसे मिक्स कर देंगे, बनाने के लिए गैस का फ्लेम पूरे टाइम हाई ही रखेंगे, मिक्सचर में हप कप पानी डाल देंगे, और इसको कभार करके, रख देंगे पाच मिनिट आप देख सकते हैं इसका टेक्स्चर ड्राई होना बहुत जरूरी है यह देखिए फुरी तरह से सुखा हो गया आप हम इसको कडाई से निकाल लेंगे और ठंडा करने के लिए दो मिनिट रख देंगे पे मैदा ले लिया है इसमें डालेंगे एक चमच सुगर एक चमच नमक और दो चमच घी इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़े थोड़े पानी डालके उसका एक अच्छा डो बना लेंगे दो बनके रेडी हो चुका है और इसमें घी लगा के रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे दस मिनिट बाद हम इसे निकाल लेंगे और इसे फिर से थोड़ा सा इस तरह गूंद लेंगे अब हम इसके छोटे छोटे हिस्से कर लेंगे इसे रोटी के अकर से थोड़ा बड़ा बेल लेंगे दबा ले लेंगे जिसमें हम घी डाजकर इसको शेक लेंगे इसे दो तीन बार हुमाते हुए शेक लेंगे सेम प्रोसेस में बाक्यों को भी बना लेंगे एक पैन में दो चमुष तील डाल देंगे और एक को फ्राइ कर लेंगे एक मिनिट बाद इसके उपर परोठा रखके दो तीन बार गुमा लेंगे पीर्च मसाला डालके दो मिनिट पका लेंगे एक परोठा के उपर मियू सॉस डालके स्प्रेड कर लेंगे अब हम इसमें चिकेन किमा का फीलिंग डाल देंगे और इसमें कुछ वेजिटेबल्स डाल देंगे और इसे रैप करके तुद्पिक लगा देंगे इस तरह आप इस रेसिपी को अपने घर पे जरूर बनाईए और गर्मा गर्म खाईए और सब को खिलाईए अब हम डाल देंगे अब भाईए अब बाईए अब डाल अब डाल झाल झाल